हमारे चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं स्वेटर की डिज़ाइन बताऊंगी कि इसको कैसे बनाएंगे। देखिए कितना सुंदर है ये डिज़ाइन, छोटा में ये बहुत ही सुंदर लगता है ये। तो अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो ये देखिए, इसको शुरू कर रही हूँ बनाना, कैसे बनाएंगे। ये जो है किनारे का है तो हमने इसको इसी तरह ले लिए और यहाँ पर देखिए ये धागे पीछे ही रखेंगे और ये वाला जो फंदा है ये देखिए, ये हर तीसरे सिलाई में ये बनेगा, तीन सिलाई कंप्लीट करके चौथे सिलाई में। बहुत आसान है ये डिज़ाइन। तो इसको देखिए अब यहाँ ये जो है एक फंदे को हम यहाँ पर ये तीन सिलाई खोल देंगे ऐसे। ये देखिए ये खोल दिए। अब इन तीनों को पकड़ के एक साथ हम इसको बुनेंगे ऐसे करके और एक फंदा हम इसी तरह सीधा बुन लेंगे। फिर ये देखिए इस वाले फंदे को इस तरह एक दो तीन, ये तीन सिलाई खोल दिए और फिर इनको पकड़ के ऐसे और हम सारे एक साथ निकालेंगे ऐसे करके। फिर देखिए ये एक सिलाई हम सीधा बुन लिए। फिर इसको देखिए इस तरह ये तीन फंदा, तीन सिलाई हमने खोल दिए एक फंदे का इस तरह, और इसको पकड़ के और फिर इन तीन फंदे को पकड़ के एक साथ हम इसको इस तरह सीधे के साइड से इस तरह बुन बुनेंगे और फिर हम एक फंदा इसमें इसी तरह सीधा बुनेंगे ऐसे। फिर देखिए इसके साइड वाला फंदा को हम तीन फन तीन सिलाई इस तरह खोल देंगे। फिर देखिए इन सारे को पकड़ के हम एक साथ बुनेंगे ऐसे और फिर एक फंदा हम सीधा बुनेंगे ऐसे करके। फिर देखिए इसको एक दो तीन, ये तीन सिलाई खोल दिए। अब देखिए इसको ये सारे को पकड़ के हम एक साथ बुन लिए सीधे के साइड से, फिर एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। इसी तरह हम पूरी रो को यहाँ तक कंप्लीट करेंगे, फिर मैं आगे बताऊंगी। देखिए ये कंप्लीट हो गया यहाँ से यहाँ तक। अब हम पीछे के साइड जब आएंगे तो इसको देखिए ये इस तरह हम सारे फंदे ऐसे उल्टा उल्टा बुनेंगे पीछे के सिलाई में ऐसे करके। इस तरह पूरी रो को कंप्लीट करेंगे हम।
देखिए ये पीछे के सिलाई कंप्लीट हो गया। अब फिर सीधे की तरफ जब हम आएंगे तो इसको ये देखिए इस तरह बनाएंगे हम। ये पूरी सिलाई सीधे सीधे बुनेंगे, एक सिलाई ऐसे करके। तो ये एक सिलाई हम पीछे के साइड से बुने थे और एक सिलाई हम सीधे की तरफ से बुन रहे हैं, तो ये दूसरा सिलाई जा रहा है। इस तरह हम कंप्लीट करेंगे। ये देखिए ये सीधे की तरफ से पूरा कंप्लीट हो गया। और फिर जब हम उल्टे के साइड आएंगे तो इसको देखिए इस तरह हम ये सारे सिलाई हम उल्टे उल्टे बुनेंगे। तो ये तीन सिलाई पूरा ये उल्टा सीधा कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद फिर हम डिज़ाइन को निकालेंगे, आगे सीधे की तरफ जब जाएंगे तो हम फिर उस डिज़ाइन को बताएंगे। ये देखिए ये जो है ये तीन सिलाई उल्टा और सीधा हो गया। और फिर जब हम चौथे सिलाई में सीधे की तरफ आएंगे तो इसको देखिए, अब जब हम उस टाइम जब इसको जब बनाए थे तो इस वाले फंदा को हमने खोले थे। अब हम इस फंदा को नहीं खोलेंगे, हम इस फंदे को खोलेंगे, इस तरह बनाएंगे। इसको हम बुन लिए, देखिए इसको हम बुन लिए। अब हम इस फंदे को खोलेंगे। इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखना है कि जिस फंदे को हम पहले वाला सिलाई में खोल दिए हैं उस फंदे को हम जब दूसरा डिज़ाइन बनाएंगे तो नहीं खोलेंगे, हम दूसरे वाला फंदा को खोल के बनाएंगे इसको। तो देखिए ये अब देखिए इसको हम बुन लिए और ये दूसरे वाला को हम इसको खोल के बुनेंगे, ऐसे करके इस तरह ये जो है। अब फिर हम इस फंदा को बुनेंगे और फिर इस वाला फंदा को हम खोल दे खोलेंगे, क्योंकि जब हम इसके पहले जो डिज़ाइन निकाले थे तो हम इस वाला फंदा को खोले थे। तो जब हम इसको बनाएंगे ना तो ये दिख जाता है कि हम इस वाला को खोले हैं और इस वाला को बुन लिए हैं। तो दूसरे राउंड में जब हम आएंगे, जब डिज़ाइन निकालेंगे तो क्या करेंगे, जैसे तीन सिलाई हम उल्टा सीधा बुन लिए, उसके बाद क्या करेंगे कि चौथे सिलाई में हम जिसको खोले हैं उसको बुनेंगे और जिसको बुने हैं उस फंदे को हम तीन सिलाई खोल देंगे। जैसे देखिए अब इसको हम बुन लिए, अब इस वाला फंदा को हम खोल देंगे ऐसे, क्योंकि इसके पहले हम इस वाला फंदा को खोले थे। देखिए अभी मैं दिखा रही हूँ, क्योंकि इसके पहले हम इस वाला फंदा को खोल के बनाए थे। ये देखिए यहाँ दिख रहा है ये, तो इसलिए हम इसके साइड वाला फंदा को खोलेंगे। इसी तरह हम हमेशा जब भी इस डिज़ाइन को निकालेंगे तो ये देखिए इस वाला को बुन लिए, अब हम इसको इसको ये तीन बार तीन सिलाई हम खोल देंगे ऐसे करके, और चौ ये सारे को हम पकड़ के एक साथ इस तरह निकालेंगे और फिर इसके साइड वाला फंदा को हम बुनेंगे। जब भी हम डिज़ाइन को निकालेंगे तो क्या करेंगे, जैसे ये है ये देखिए, जैसे इस पर हम पहले निकाले थे तो हम दूसरे वाला में इस पर निकालेंगे, फिर जब हम आएंगे तो फिर तीसरे जब हम डिज़ाइन निकालेंगे तीसरा वाला तो फिर हम इसके ऊपर वाला में निकालेंगे। ऐसे करके मतलब बारी बारी से हम इस फंदे को चेंज करते जाएंगे और इस डिज़ाइन को निकालते जाएंगे। देखिए अभी और बना के आप सबको दिखाऊंगी कितना प्यारा ये डिज़ाइन है और कितना आसान है, तो इसको ज़रूर कोशिश कीजिएगा। अभी और बना के मैं आप सबको दिखाऊंगी। ये देखिए, ये पीछे के साइड से इस तरह दिखेगा ये डिज़ाइन और सीधे के तरफ से देखिए इस तरह दिखेगा। देखिए कितना सुंदर लग रहा है ये डिज़ाइन बनके। आप स्वेटर पर बनाइएगा, जैकेट पर बनाइए, कोटी पर बनाइए, कार्डिगन पर बनाइए, किसी भी चीज़ पर बनाइए, लेडीज जेंट्स किसी भी बच्चे के स्वेटर पर, तो बहुत ही ये सुंदर आएगा बनके। देखिए कितना प्यारा लग रहा है। तो अपने परिवार के साथ खुश रहिए, मस्त रहिए। फिर मिलती हूँ मैं दूसरे वीडियो में किसी नई डिज़ाइन के साथ।